सबसे पहले मैं आपके लिए यहाँ पे एक पेमेंट प्रूफ दिखाना चाहूँगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये जो है ये आपके लिए एक पेमेंट प्रूफ दिखाई दे रहा है कि पर महीने मैंने यहाँ पे कितनी अर्निंग की है, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे दिखाई दे रही हैं। और आप अगर बोलोगे तो मैं सेम चीज़ को आपको रिफ्रेश करके भी दिखा सकता हूँ। तो ये जो अभी आपके लिए दिखाई दे रहा है ये ऑब्वियसली बात है कि मेरे इसी महीने की अर्निंग है। आप यहाँ पे देख सकते हैं जनवरी आठ, जनवरी सात और वगैरह वगैरह। और ये जो है ये एक वीक की अर्निंग है। अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो जैसे चार जनवरी से लेके दस जनवरी के बीच में, मतलब कहा जाए तो यहाँ भी दस जनवरी नहीं आया है, लेकिन इनका वीक अभी ऐसा चल रहा है। और इसी टाइप से आपको ये बाकी वीक्स की भी दिखाई देगी कि कितनी अर्निंग हुई है। तो आप ये समझ के रखिए कि आज के वीडियो में मैं आपके लिए ऐसा तरीका बताने वाला हूं जिससे आप ऑलमोस्ट सेवन हंड्रेड डॉलर आप पर वीक कैसे कमा सकते हैं। आप जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं ऑलमोस्ट हर वीक में मैंने एक एवरेज देखा जाए तो सेवन हंड्रेड डॉलर के आसपास यहाँ पे गया है। और जैसे इस वीक को भी देखोगे तो शायद ऐसा हो सकता है कि इस वीक में भी सात सौ के आसपास, तकरीबन छह सौ सात सौ के आसपास डॉलर आपका पहुंच सकता है। तो आप पर वीक सात सौ डॉलर मतलब आप समझ सकते हैं तकरीबन तीन हजार डॉलर पर महीने कैसे कमा सकते हैं। आप एक एवरेज समझिए कि तकरीबन तीन हजार ढाई हजार डॉलर के आसपास आप पर महीने में निकाल सकते हो। हर चीज अच्छी तरीके से समझना, कोई चीज ना आए समझ में तो दोबारा देखना, तीन बार देखना, नहीं आए तो कमेंट करना। और अगर इससे भी ज़्यादा सीखना है तो आपको पता है कि क्या करना है, नहीं पता है तो लास्ट तक वीडियो देखो, पता चल जाएगा। अब यहाँ पे बात की जाए कि सबसे जो पहली बात होती है कि किसी भी एफिलिएट अर्निंग को स्टार्ट करने के लिए हमको एक चीज़ की ज़रूरत पड़ती है, वो है प्रोडक्ट। तो यहाँ पे आपको अपने हिसाब से एक प्रोडक्ट फाइंड करना है। अगर नहीं आपको पता है कि कैसे फाइंड करना है तो ऑलरेडी मैंने यहाँ पे बहुत सारे वीडियोस वगैरह बना के रखे हुए हैं, आप उनको देखिए, नहीं है तो आप मेरा कोर्स ज्वाइन कर लीजिए। लेकिन यहाँ पे आपको एक ऐसा प्रोडक्ट फाइंड करना है जो कि हाई कन्वर्ट हो। और यहाँ पे मैंने ऐसे वीडियोस भी बनाए हैं कि आपको कौन-कौन सी मिस्टेक्स नहीं करना है, या कोर्स में भी जिन लोगों ने लिया होगा उनके लिए पता होगा कि कोर्स में भी मैंने बताया है कि आपको किस टाइप के प्रोडक्ट नहीं चूज करना है, ये सबसे मैंडेटरी चीज है। और उसमें ऑब्वियसली बात है, ये भी मैंने बताया है कि किस टाइप के प्रोडक्ट चूज करना है। तो एक चीज तो हो गई कि आपको एक अच्छा खासा शानदार सा प्रोडक्ट चूज कर लेना है। वो आपका किसी टाइप का भी ले सकते हो, जैसा कि मैंने आपको किसी एक लास्ट वीडियो में बताया था कि मैं जो मेन काम करता हूं वो मैं करता हूं e marketing, health and fitness, self help और ये कुकिंग एंड फूड वाले पे। मतलब ये चार कहा जाए तो मेरी प्राइमरी कैटेगरीज हैं, मैं मोस्टली इन पे ही काम करता हूँ। बाकी आपकी इच्छा है कि आपको जिसमें ज़्यादा नॉलेज है, नॉलेज का मतलब ये होता है कि आपको आप उसको यूज कर सकते हो। मान लीजिए कि ये बैटिंग सिस्टम है, अब मुझे बैटिंग सिस्टम अगर नहीं पता है कि बैटिंग सिस्टम क्या होता है, या मान लीजिए कोई और कैटेगरी, मान लीजिए स्पोर्ट्स है, स्पोर्ट्स के बारे में अगर मुझे नहीं पता है, स्पिरिचुअल के बारे में मुझे नहीं पता है, तो मैं उस कैटेगरी में इतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं दे सकता, या कहा जाए तो मुझे पता भी नहीं चलेगा कि ये चीज़ काम करेगी या नहीं करेगी। तो एक तो चीज़ है कि आपको ऐसा प्रोडक्ट चूज करना है जो ऑलरेडी काम करता हो, करता हो, ऐसा नहीं है कि उसकी सेल आ रही है। सेल तो बहुत सारे लोग निकाल लिया करते हैं, रिफंड भी होते हैं, लेकिन यहाँ पे जो एक मेन चीज होती है कि आपका प्रोडक्ट ऐसा है कि नहीं है जो कस्टमर्स के लिए भी बेनिफिट दे। तो एक आपके लिए ये चीज ध्यान रखनी है कि आपको एक प्रोडक्ट चूज कर लेना है। अब मान लीजिए आपने कोई भी एक प्रोडक्ट चूज किया, तो मान लीजिए ये वाला एक प्रोडक्ट मैंने लिया, मैंने सिंपल सा उसको प्रमोट पे क्लिक किया और यहाँ पे आपको अपनी ट्रैकिंग आईडी वगैरह डाल के क्रिएट होप लिंक पे क्लिक करना है। क्रिएट होप लिंक पे आप क्लिक करेंगे, ये आपको अपनी लिंक को कहीं भी एक जगह कॉपी करके रख लीजिए। अगर आपको लगता है कि आप कॉपी करके नहीं रख सकते तो आपको इस प्लेटफॉर्म का यूज करना है जिसका नाम है बिटली। बिटली ऑब्वियसली बात एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पे आपकी लिंक भी स्टोर होंगी और जो भी लिंक आपकी जनरेट कर रहे हो उसका क्या स्टेट्स रहा, मान लीजिए कितनी एंगेजमेंट वगैरह आ रही है, तो वो सारी चीजें भी आपको यहाँ पे दिखाई देंगी कि किस लोकेशन से आपके में ट्रैफिक आ रहा है, कौन से मीडियम के थ्रू आ रहा है, तो ये सारी चीजें आपको यहाँ पे दिखाई देंगी। तो अगर आपको नहीं पता है, तो अगर आपने यहाँ पे अकाउंट नहीं क्रिएट किया है तो एक जरूर यहाँ पे नया अकाउंट क्रिएट कर लो, ये हंड्रेड परसेंट फ्री है। तो सिंपल सा आपको एक अकाउंट बना लेना है, देन यहाँ पे आके क्रिएट न्यू पे क्लिक करके लिंक पे जाके और यहाँ पे आपको नई लिंक जनरेट कर लेना है। तो जैसे ये मेरी एक लिंक है, सिंपल सा टाइटल अगर देना चाहे ठीक है, और अगर आप कुछ कैंपेन वगैरह चला रहे हैं कि आपको पता है कि किस चीज के थ्रू आप प्रमोट कर रहे हैं, जैसे यहाँ पे जो है, यहाँ पे मैं ऑटोमेटिक कंटेंट के थ्रू और कहा जाए तो बुक मार्किंग साइट्स के थ्रू प्रमोट करता हूँ, तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ कि सोर्स क्या है हमारा, तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं बुक मार्किंग साइट्स। तो आपके लिए पता रहेगा कि जो आपने book marking sites link share की थी उसके थ्रू ये आ रहा है। अब यहाँ पे अगर आप चाहें कि डिफरेंट डिफरेंट लिंक आपके लिए एक ही के लिए बनाना है, मान लीजिए एक ही लिंक है, इसी की आपको चार पांच लिंक बनानी है, तो भी आप बना सकते हो कि मीडियम आप अलग अलग सब में डाल सकते हो। मीडियम क्या रहेगा, मान लीजिए कि आप मीडियम डॉट कॉम पे ही शेयर कर रहे हो या कोयरा पे शेयर कर रहे हो या कहीं भी शेयर कर रहे हो, तो आप वो चीज़ यहाँ पे लिख सकते हो। मान लीजिए मैं मीडियम के लिए बना रहा हूँ तो मीडियम लिखूंगा, कोयरा के लिए बना रहा हूँ तो कोयरा लिखूंगा। तो इस टाइप से आप अपने हिसाब से लिख सकते हैं जहां पे भी आप शेयर करने वाले हो। तो यहाँ पे सिंपल सा मैंने मीडियम लिखा, फिर ब्लॉग लिखा, मतलब कैंपेन जो है मैं ब्लॉग टाइप से बनाने वाला हूं उसके लिए अगर कर रहे हैं, या फिर अगर आप कोई वीडियो लगा रहे हैं, कुछ भी आप डाल रहे हैं, उसको आप लिख के और आपको सिंपल से यहाँ पे क्रिएट पे क्लिक कर देना है। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपकी लिंक जनरेट हो गई है, और चाहें कि आपको इसका ये पीछे जो एक पार्ट कहा जाए तो अगली से करेक्टर लिखे हुए हैं, ये अगर आप चेंज करना चाहें तो ये आप अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं। मान लीजिए यहाँ पे एपिलियन करके ये जो है, तो आप अगर चाहें तो आप इसको थोड़ा सा चेंज कर सकते हैं। अब पता नहीं है एग्जैक्ट कीवर्ड मिलेगा कि नहीं मिलेगा, लेकिन अगर आपके लिए मिल जाता है तो ठीक है। जैसे हमने इसको ही करके मैं देख लिया करता हूँ, तो ये लिंक ऑलरेडी कोई ले चुका है। ज्वाइन डैश एपलिन करके ये मैंने लिखा हुआ है, फिर मैंने इसको सेव किया और ये लिंक हो गया। तो मतलब कहा जाए तो ये लिंक आपकी थोड़ी सी और अच्छी दिखाई देने लगती है। तो आप इस टाइप की लिंक भी बना सकते हो। ये कहा जाए तो अगर कोई लिंक पे ध्यान दिया करता है तो उसको पता होता है कि ये किस टाइप की लिंक है, या कहा जाए तो आप डायरेक्ट भी लिंक किसी को शेयर करते हो तो उसको ये देखने में अच्छा लगता है। ठीक है, अब यहाँ पे आपकी लिंक बन गई, सारी चीजें बन गई। अब यहाँ पे आपको एक और चीज का ध्यान देना है कि सबसे पहली बात आती है निश, कि ये किस निश का प्रोडक्ट है। अगर ये हेल्थ का है तो ऑब्वियसली बात है, आप यहाँ पे आके पढ़ लेना कि ये कौन सा प्रोडक्ट है। मान लीजिए यहाँ पे हम इनका एफिलिएट पेज चेक कर लिया करते हैं। तो ये जो एक प्रोडक्ट है, ये कहा जाए तो एक हिसाब से वेट लॉस का प्रोडक्ट है। अब आपको सिंपल सा करना क्या है कि एक आर्टिकल लिखना है। आर्टिकल आपको कैसा लिखना है, तो आर्टिकल आपके लिए कुछ इस टाइप से लिखना है, या कहा जाए तो आपको पता होना चाहिए कि किस टाइप का आर्टिकल आप लिखना चाहते हैं, या कोई एक ओवरव्यू ले लीजिए कि किस टाइप का आर्टिकल चल रहा है, या जो प्रोडक्ट है इससे रिलेटेड इससे भी हेल्प ले सकते हैं। मान लीजिए यहाँ पे हम इनके ईमेल्स या लिंक्स हम यहाँ पे चेक कर लिया करते हैं, तो लिंक्स तो यहाँ पे यहाँ पे ये लिंक्स जनरेट करने के लिए है, ईमेल्स देख लिया करते हैं। तो ईमेल्स में कुछ यहाँ पे सब्जेक्ट लाइन लिखी हुई है, आप यहाँ पे देख सकते हैं put ice here to drop 13 LBS कहा जाए तो मतलब आइस आपको डालना है, तकरीबन 13 LBS आपका कम हो जाएगा। तो ये कहा जाए तो इस टाइप से इन्होंने दिया हुआ है। और इसी टाइप से आप यहाँ पे और भी देख सकते हैं, और भी सब्जेक्ट लाइंस लिखी हुई है, तकरीबन 62 LBS इन्होंने कम किया है। तो कुल मिला के कहा जाए तो यहाँ पे इतनी अच्छी लाइंस वगैरह नहीं मिल रही हैं, लेकिन आप यहाँ पे एक एवरेज समझ के रखिए कि मान लीजिए हमको वेट लॉस के लिए चाहिए। अब आप यहाँ पे एक चीज़ का यूज़ कर सकते हैं कि वेट लॉस के लिए आपको एक टाइटल बनाना पड़ेगा कि किस टाइप का टाइटल आप चाहते हैं। तो मान लीजिए आपने लिखा how to weight loss, ठीक है, तो यहाँ पे सिंपल सा ये जो हमारा पेजेस था, एक हमने लिखा how to weight loss in 15 days कहा जाए तो मतलब कहा जाए तो नंबर अगर किसी भी चीज़ में आ जाता है वो थोड़ा सा और इंटरेस्टिंग हो जाता है। या कई बार तो मैं इस टाइप से भी लिख दिया करता हूँ 5.15.6 डेज। अब लोग बाग सोचेंगे कि ये 15.6 डेज क्या है। इसी टाइप से भी आप लिख सकते हैं, अदरवाइज यहाँ पे कंफ्यूजन ना हो, फिलहाल के लिए 15 डेज ही कर दिया करते हैं। या how to weight loss at home in 15 days, तो ये कुल मिला के अच्छा खासा है। अब आपको क्या करना है कि इसके लिए आपको एक स्ट्रक्चर जनरेट करना है। तो स्ट्रक्चर जनरेट करने के लिए एक एक टूल है, ये आप यहाँ पे देख सकते हैं, फ्री आर्टिकल आउटलाइन जनरेटर कहा जाए तो ये आपके लिए आउटलाइन जनरेट करके दे दिया करता है। और ये जो कहा जाए तो इसका एक फ्री टूल है, ये आप सर्फर करके है, एआई आउटलाइन जनरेटर, ये एक सिंपल सा टूल है, आप इसका यूज करके एक स्ट्रक्चर जनरेट कर सकते हैं। तो जो भी आपका क्वेश्चन है वो आपको सिंपल सा यहाँ पे लिखना है, कंट्री सिलेक्ट करना है, ऑब्वियसली बात है यूनाइटेड स्टेट है, सिंपल सा जनरेट आउटलाइन पे आपको क्लिक करना है और ये तकरीबन दो मिनट के अंदर यहाँ पे लिखा हुआ है दो मिनट, वैसे तो एक, एक मिनट में ही आपके लिए जनरेट करके दे दिया करता है। तो जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं एक पूरी आउटलाइन उसने जनरेट करके दे दी, मतलब कहा जाए तो एच वन एच टू सारे टैक्स वगैरह भी यहाँ पे दिए हुए हैं। तो मतलब कहा जाए तो एक अच्छा खासा इसने जनरेट करके दिया हुआ है। जैसे यहाँ पे अगर देखा जाए तो एच वन टैग में लिखा है lose weight in fifteen days with these five ridiculous simple steps. तो कहा जाए तो आप इसको भी एक हेडलाइन बना सकते हैं, या फिर आप क्या कर सकते हैं कि ये जो एक लाइन है आप इसको भी सिलेक्ट कर सकते हैं। मतलब मैं होता तो मैं इसके लिए ही सिलेक्ट करता और यहाँ पे आके मैं सिंपल सा इसको मॉडिफाई कर दिया करता हूँ। मॉडिफाई कैसे करना है, how to lose weight at home, और यहाँ पे जो 15 डेज है इसके लिए हम यहाँ से हटा लिया करते हैं और यहाँ पे कर दिया करते हैं इन द हेल्दी वे. कहा जाए तो ये थोड़ा सा अच्छा लगेगा कि हेल्दी वे में आप कैसे कर सकते हैं। और लास्ट में आप कहीं एक जगह थोड़ा सा ऐसे लगा दीजिए और 15 डेज लिख दीजिए। तो मतलब हमारी सारी चीज़ें यहाँ पे कवर हो गई कि लोगों को 15 दिन भी दिखाई देंगे और हेल्दी वेज भी दिखाई देंगे, क्योंकि ऑब्वियसली बात है वेट लॉस के साथ में हेल्दी चीज़ें, मतलब हेल्दी रहो आप, वो भी चीज़ मैंडेटरी है। तो ये चीज़ आप इस टाइप से लिख सकते हैं। अब यहाँ पे लिखा है how to lose weight, तो आपको यहाँ से पूरा एक टॉपिक छांट लेना है। मतलब कहा जाए तो आप चाहो तो गूगल में भी सेम चीज को सर्च करके देख लेना। मान लीजिए ये जो टॉपिक है यही सेम टॉपिक आप एक बार गूगल में भी सर्च करके देख लेना कि इसमें कैसे रिजल्ट आ रहे हैं, उनके अंदर क्या-क्या यहाँ पे बताया गया है। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं वो जो सेम लाइन थी वो यहाँ से ही उठाई गई थी, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब आप चाहो तो यहाँ पे जो है ये कहा जाए तो इसी की सारी लाइंस वगैरह उठाई गई हैं मेरे ख्याल से, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरे ख्याल से तो इसी से ली गई हैं ये पूरे स्टेप्स। यहाँ कहा जाए तो subscribe to health card blog भी लिखा आ रहा है, इसका मतलब इसी ब्लॉग से लिया गया है। अब यहाँ पे बात आती है कि आपको करना क्या है, तो आपको ये कहा जाए तो ये इस टाइप से पूरे ये उठा लेना और इनको उठाने के बाद आपको करना क्या है कि एक आउटलाइन आपको खुद का बना लेना है कि मान लीजिए एच वन टैग हो गया, फिर एच टू टैग कौन सा रहेगा, एच थ्री टैग कौन सा रहेगा। तो जैसे एज अ एग्जाम्पल अभी मैं यही सेम टू सेम पूरा कॉपी पेस्ट कर लिया करता हूँ। मतलब कहा जाए तो अभी मैं आपका टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता, इसीलिए मैं इस टाइप से सिंपल सा कॉपी पेस्ट यहाँ पे कर रहा हूँ। तो मान लीजिए ये फिलहाल के लिए हमने हटा दिया और यहाँ पे हमने पेस्ट कर दिया। अब आपको पता है कि ये आपका एच टू टैग है, तो कहा जाए तो ये जो भी अननेसेसरी चीज़ हैं वो मैंने हटा दी। अब कहा जाए तो तीन लाइन हुई, आपको तकरीबन एक बड़ा सा ब्लॉग लिखना है तो ऑब्वियसली बात है आपको इसमें से और भी चीज़ें छाटनी पड़ेंगी, जैसे अवॉइड ईटिंग आफ्टर सनसेट, तो ये जो चीज़ है ये भी आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं एस थ्री में। तो ये कहा जाए तो ये चीज़ें जो ज़रूरी हैं वो आपको लिखनी पड़ेंगी। और भी आप यहाँ पे देख लीजिए, तो मान लीजिए यहाँ पे ये पूरा ही मैं यहाँ से कॉपी कर लिया करता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो डे वन, डे, डे टू वगैरह सारी चीज़ें कहा जाए तो आपका एक टॉपिक बन गया। अब आपको यहाँ पे करना क्या है वो चीज़ आपको ध्यान रखना है। और जैसा कि मैंने आपको बोला था कि एक ऑटोमेटिक टूल का हम आज के वीडियो में यूज़ करने वाले हैं, तो वो ऑटोमेटिक टूल जो है वो आप लोगों ने, सभी लोगों ने इसका नाम सुन के रखा होगा, जिसका नाम है ओपन एआई और जिसका एक टूल है जिसका नाम है ChatGPT. अब ChatGPT आपको कैसे यूज करोगे जिससे आपको एक अच्छा खासा ब्लॉग मिल जाएगा। और चीज़ें थोड़ा सा आप स्किप मत करना, अगर आप स्किप करोगे तो आप ये समझो सिर्फ कॉपी पेस्ट आप करोगे, तो कॉपी पेस्ट नहीं करना है। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, ये मान लीजिए आपको आउटलाइन मिल गई है। अब आपको सिंपल सा यहाँ पे एक एक आउटलाइन को यहाँ पे कॉपी करते जाना है और यहाँ पे एक आपके लिए एक ये स्पेस मिलता है, आप यहाँ पे देख सकते हैं ये ब्लैंक टाइप का स्पेस है, यहाँ पे आपको पेस्ट कर देना है। और आप चाहें तो मान लीजिए आप एक क्या जनरेट करना चाह रहे हैं, तो यहाँ पे इंट्रोडक्शन है, तो आपको सिंपल सा यहाँ पे लिखना भी है कि आर्टिकल इंट्रोडक्शन, और ये जो है ये कहा जाए तो आपका हेडलाइन है, ठीक है। तो यहाँ पे इस टाइप से लिखा और मैंने इसको एंटर किया। और ऐसा हो सकता है कि कभी-कभी ये थोड़ा बहुत बिजी रहेगा कि आपको तुरंत के तुरंत जनरेट करके ना दे, तो थोड़ा सा वेट करना और जो भी आपकी हिस्ट्री रहेगी वो आपको यहाँ पे दिखाई देती रहेगी। अभी चूंकि मैंने हटा दी है क्योंकि मुझे वीडियो बनाना था। अब आप यहाँ पे देख सकते हो ए टू जेड ये सारी चीजें। अभी इंट्रोडक्शन पार्ट इसलिए बोला है, इसीलिए इसने इतना सा कंटेंट आपके लिए जनरेट करके दिया है। अब आपको एक और चीज मैं बोलना चाह रहा हूं कि आपको इसी चीज पे नहीं बैठना है कि ये जो चीज इसने जनरेट करके दी है वो हंड्रेड परसेंट सही होगी, ये चीज आप कभी मत सोचना, क्योंकि गलतियां हर कोई करता है। मान लीजिए एक बार मैंने यहाँ पे एक क्वेश्चन डाला कि how to integrate ads in WordPress website, तो यहाँ पे जो आंसर आया उसमें उसने गूगल एड्स और एडसेंस उन दोनों को ही मिक्स कर दिया। कहा जाए तो उसको शायद ये चीज़ समझ में नहीं आएगी कि कौन सा ऐड है और कौन सा एडसेंस है, कौन सा एडवर्ड है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी पड़ेंगी, क्योंकि चूंकि मुझे उस चीज़ के बारे में नॉलेज है कि क्या एडसेंस है और कौन सी प्लगइन किस चीज़ के लिए काम करती है, तो यहाँ पे कहा जाए तो ये भी कभी-कभी मिस्टेक करता है। तो जो भी चीज़ लिखी हुई है इसको अच्छी तरीके से पढ़ना, पढ़ना मैंडेटरी है, ठीक है। अभी मान लीजिए मैंने इसको सेम चीज़ को कॉपी किया और यहाँ पे मैंने पेस्ट कर लिया, हमको एक चीज़ यहाँ पे लाइन मिल गई है। कहा जाए तो ये चीज़ आप अपने हिसाब से फॉर्मेटिंग ऑब्वियसली बात है आपको बाद में करना है कि चीज़ें जो भी आपकी लिखी हुई हैं वो फॉर्मेटिंग वगैरह हंड्रेड परसेंट करना है। अब यहाँ पे मान लीजिए ये जो है, और साथ ही आपको एक और चीज़ करना है कि जो भी चीज़ आप जनरेट करना चाह रहे हो, मान लीजिए कि आप एक सिंपल सा इंट्रोडक्शन पार्ट जनरेट कर रहे हो आर्टिकल का सेक्शन जनरेट कर रहे हो, तो वो सारी चीजें आपको लिखना है। अब जैसे यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे लिखा है कि फाइव इजी स्टेप्स, तो ये आपके लिए फाइव स्टेप्स ये देगा। ऑब्वियसली बात है ये हर चीज आपके लिए देगा। तो यहाँ पे सिंपल सा मैंने क्लिक किया और अभी आप यहाँ पे देखना कि ये जो है ये आपके लिए हर चीज लिख के देगा। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं ऑलवेज ये आपके लिए पांचों पूरे के पूरे स्टेप्स भी जनरेट करके देगा। तो आप चाहो तो इसको ही यूज कर सकते हो, अगर आप नहीं चाहते हो तो जो आपने यहाँ पे स्टेप्स लिखे हुए थे, क्योंकि ऑब्वियसली बात है यहाँ पे आप इस आर्टिकल में देखोगे तो ये कुछ ना कुछ स्टेप्स थे, ठीक है। जैसे ये एस टू है, ये एस टू है और इसके अंदर ये एस थ्री है, तो ऑब्वियसली बात है कि ये जो है ये इसके अंडर में आ रहे हैं, ठीक है। तो ये सारी चीजें आपको थोड़ी सी ध्यान देनी पड़ेंगी। और यहाँ पे मान लीजिए एक आपका ये जनरेट हो गया, तो ये कहा जाए तो सेम टू सेम आपको कॉपी पेस्ट नहीं करना है। अभी मैं सिर्फ कॉपी पेस्ट आपको दिखाने के लिए कर रहा हूँ ताकि ये कंटेंट जनरेट हो जाए। तो मान लीजिए यहाँ पे ये चीज आ गई और इसी टाइप से अभी मैं आपका टाइम वेस्ट नहीं कर रहा हूँ। सिंपल सा मैं क्या कर रहा हूँ कि मैं ये अभी एक कंटेंट बनाने के लिए आपको दिखा रहा हूं, तो आप ये समझ के रखिए कि ये पूरा कंटेंट आपके लिए ए टू जेड जनरेट कर लेना है। और इसके साथ ही एक और यहाँ पे ऑप्शन होता है कि मान लीजिए अगर आप इस कंटेंट से सेटिस्फाइड नहीं हो, एक नीचे आपको एक बटन दिखाई देगा रीजनरेट रिस्पॉन्सेस, ये जो है इसको अगर आप क्लिक करोगे तो सेम कंटेंट को ये रीजनरेट करके दे देगा। तो जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो वो कंटेंट यहाँ पे हट गया चूंकि मैंने यहाँ पे पेस्ट कर लिया था। और अभी आप यहाँ पे देखोगे तो ये जो है उसी सेम कंटेंट को दोबारा जनरेट करके देगा या अपने हिसाब से कुछ ना कुछ नया आपके लिए देगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हो, मान लीजिए अभी इसने जो पांच पॉइंट हमें दिए हुए थे, मेक हेल्दी फूड चॉइस, तो यहाँ पे जो फर्स्ट है focus on whole unprocessed food, तो कहा जाए तो इसने ये जो हेडिंग थी वो चेंज कर दी है, ठीक है। जैसे यहाँ पे food choice, make healthy food choice को उसने क्या कर दिया, आप यहाँ पे अनप्रोसेस्ड फूड कर दिया। इंक्रीज फिजिकल एक्टिविटी को अगर यहाँ पे देखा जाए तो incorporate physical activity into your daily routine, तो कहा जाए तो पॉइंट्स वो सेम ही लिख रहा है लेकिन उसको थोड़ा सा चेंज करके लिख रहा है। तो जब तक आप सेटिस्फाइड नहीं हो तब तक आप रीजनरेट कर सकते हो। तो एक तो ये चीज हो गई कि यहाँ पे आपको सभी हेडलाइंस डाल डाल के जो भी आपने एक स्ट्रक्चर बनाया हुआ है वही सेम चीज डाल डाल के और आपको यहाँ पे एक अच्छा खासा कंटेंट जनरेट कर लेना है, ठीक है। तो मान लीजिए ये जो है एक और मैं आपके लिए दिखा दिया करता हूं। तो मान लीजिए ये जो है a glass of warm water in the morning will work wonder for your metabolism. तो अब यहाँ पे कहा जाए तो ये सिर्फ एक पॉइंट था। अब इसके बारे में ये क्या लिखता है, तो ये जो जो भी चीज लिख रहा है आप उसको सिंपल सा रीड कर लेना, अगर वो चीज सही है तो ठीक है, अदरवाइज आप उसको रीजनरेट भी कर सकते हो। तो अभी जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो इसके लिए ये वाला इतना पॉइंट यहाँ पे जनरेट करके दिया है, यही सेम चीज मैंने यहाँ पे पेस्ट कर दी। कहा जाए तो मैं आपको सिर्फ ये बताना चाह रहा हूं कि आपको कंटेंट जनरेट कैसे करना है, ठीक है। मान लीजिए यहाँ पे ये आपका कंटेंट ये जो एच थ्री एच टू है ये अभी यहाँ पे आपके लिए दिखाई दे रहे हैं, और जब आपका ये कंटेंट पूरा बन जाए तो ये सारी चीजें आपको हटा देना है, जो भी रिक्वायर्ड चीजें हैं वही आपके लिए रखना है। तो मान लीजिए एक मान के चलते हैं कि हमारा पूरा कंटेंट यहाँ पे बन के तैयार हो गया है। अब आपको करना क्या है, तो अब आपको कुछ ऐसी साइट्स ढूंढनी है, जैसे कि मैंने आपके लिए बोला था कि ऑनलाइन पब्लिशिंग प्लेटफॉर्म्स जो होते हैं, तो ऑनलाइन पब्लिशिंग प्लेटफॉर्म्स में मान लीजिए आप कोयरा समझ लीजिए, और मैं जो एक सबसे शानदार समझता हूँ वो है medium dot com. Medium dot com क्यों है? क्योंकि मीडियम डॉट कॉम पे ऑलरेडी बहुत शानदार ट्रैफिक है, आप उतना आप सोच भी नहीं सकते उतना ट्रैफिक यहाँ पे है। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो 200 मिलियन यहाँ पे ट्रैफिक है। अब सिर्फ यहाँ पे बात आती है कि आप कंटेंट कितना अच्छा लिखते हो, जितना अच्छा कंटेंट आप यहाँ पे लिखोगे उतनी अच्छी आपके लिए रीच मिलेगी। अगर आप सीधा मीडियम डॉट कॉम पे जाओगे तो आप यहाँ पे देखोगे कि जो भी यहाँ पे स्टोरीज वगैरह लोग वाग पोस्ट करते हैं उसमें लोगों के लिए बहुत अच्छी रीच मिलती है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो कि कोई भी यहाँ पे बंदा पोस्ट कर रहा है, अगर आप इसको रीड करोगे तो आपके लिए पता चलेगा कि ये जो एक सिंपल सा आर्टिकल आप देख रहे हो और यहाँ पे आप नीचे देखोगे तो तकरीबन वन पॉइंट टू के, मतलब कहा जाए तो 1200 लोगों ने क्लैप किया है। क्लैप का मतलब आप ऐसे समझ लीजिए जैसे फेसबुक में लाइक होता है, यहाँ पे क्लैप होता है, और तकरीबन 22 लोगों ने कमेंट किया है। अब ऐसा हो सकता है कि इसमें भी ये जो भी बंदी है इसने शायद इसके अंदर कोई भी लिंक डाली हो, तो आपको सिंपल सा करना क्या है कि आप भी यहाँ पे सारी चीजें लिंक वगैरह ऐड कर सकते हो। तो जैसे मैंने यहाँ पे सिंपल सा राइट पे क्लिक किया और यहाँ पे सबसे पहले आपको टाइटल लिखना है, देन आपको कंटेंट लिखना है और साथ में कुछ इमेजेस लगा देना है, कुछ वीडियोस अगर आप लगाना चाहें तो वो भी आप लगा सकते हैं। यहाँ पे ऑब्वियसली बात है कि मैं भी कंटेंट, खुद के कंटेंट यहाँ पे पोस्ट वगैरह करता हूँ। अगर आप मेरी प्रोफाइल देखना चाहें तो आप मेरी प्रोफाइल भी यहाँ पे देख सकते हैं। तो यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हैं तकरीबन 30 फॉलोवर यहाँ पे हो चुके हैं और यहाँ पे ऑब्वियसली बात है, मतलब इतना कंटेंट मैं पोस्ट नहीं करता हूँ, लेकिन कभी-कभी करता भी हूँ। लेकिन एक जो चीज़ आपको यहाँ पे ध्यान देना है कि आपको अलग-अलग ब्लॉग बना लेना है। अलग-अलग ब्लॉग का मतलब आप समझते हो कि ऐसा नहीं है, मान लीजिए ये जो मेरा है ये Anant Vijay Soni dot Medium dot com है, तो यहाँ पे एक मैंने मीडियम डॉट कॉम पे अपना ब्लॉग बना के रखा है जहाँ पे सिर्फ और सिर्फ एसईओ से संबंधित चीजें ही मैं पोस्ट करता हूँ, या कहा जाए तो blogging, WordPress, make money, affiliate marketing, इन्हीं सब चीजों के बारे में यहाँ पे पोस्ट करता हूँ। तो आपको भी यही चीज करना है कि आपको अलग-अलग ब्लॉग बनाने हैं। अगर आप अलग-अलग निश पे काम कर रहे हो, मान लीजिए पेट के लिए बना रहे हो तो पेट के लिए आप अलग बनाओ, इसके बाद हेल्थ के लिए बना रहे हो तो हेल्थ के लिए आप ऐसा मत करना कि आपने एक ब्लॉग बनाया है और आपने, और आप जैसे ऑब्वियसली बात है ये तो मेरा Anant Vijay Soni नाम से है तो ठीक है, लेकिन अगर आप बना रहे हो तो आप यहाँ पे एक हेल्थ का निश भी ले सकते हो। मान लीजिए हेल्थ एंड ब्यूटी टिप्स, dot medium dot com, तो इस टाइप का भी आप बना सकते हो, ठीक है। तो इसी टाइप से सिंपल सा आपको यहाँ पे आके पोस्ट करना है। और जैसा कि मैंने बोला है कि एक को आप कचड़ा मत बना देना। कचड़ा मतलब ये है एसईओ भी आपने डाल दिया, फिर आपने हेल्थ भी डाल दिया, पेट भी डाल दिया, किसी दिन कुछ मिला किसी दिन कुछ मिला, तो आपकी ना तो एक ऑडियंस बनेगी ना आपके ब्लॉग का भी रैंक हो पाएंगे। जैसे यहाँ पे आप देखोगे तो ये ऑडियंस सिर्फ और सिर्फ इसीलिए बन रही है क्योंकि कुछ ना कुछ यहाँ पे कंटेंट पोस्ट कर रहे हैं। मान लीजिए यहाँ पे कुछ लोग और भी हैं, जो लोग यहाँ पे पोस्ट कर रहे हैं उनकी सिर्फ ऑडियंस इसलिए बनती है क्योंकि वो सेम टाइप का कंटेंट पोस्ट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मान लीजिए हमारे जो भी ब्लॉग का टाइटल था, तो जैसे यहाँ पे ये जो टाइटल था ये हमने कॉपी करके पेस्ट कर दिया, टाइटल आ गया। अब यहाँ पे स्टोरी लिखना है, तो ये आप इसको अपनी तरीके से अच्छी तरीके से फॉर्मेटिंग वगैरह कर लेना। अभी जैसे यहाँ तक ही ये कहा जाए तो आर्टिकल है, तो यहाँ पे सिंपल सा मैंने पूरा आर्टिकल पेस्ट कर दिया। अब यहाँ पे हो सकता है कि कुछ अनवांटेड हो, जैसे कि ये एस टू था, और इसको फॉर्मेटिंग वगैरह सारी चीजें कर लेना कि ये आपका टाइटल रहेगा। फिर यहाँ पे और भी कहीं अगर टाइटल है, जैसे ये भी है एक टाइटल है, तो इसको भी हमने टाइटल बना दिया। और भी जैसे कि हमारे बहुत सारे टाइटल थे, जैसे ये जो थे, तो आप इनको बोल्ड कर देना, ठीक है। टाइटल नहीं बनाना है इट्स ओके, लेकिन आप बोल्ड कर सकते हो क्योंकि टाइटल में ऐसा हो जाएगा, और आप इनको बोल्ड कर सकते हो। और इस टाइप से ये जो भी आपके लिए दिखाई दे रहे हैं, तो इसी टाइप से आपको सभी को बोल्ड कर देना है ताकि चीजें पता चले कि अलग से आपके लिए दिखाई दे, ठीक है। तो ये जो भी चीजें हैं तो इसकी फॉर्मेटिंग वगैरह अच्छी तरीके से कर लेना। इसके अलावा यहाँ पे एक दो इमेजेस भी अच्छी सी डालना है। तो इमेजेस के लिए ऑब्वियसली बात है पिक्सल्स है, कैनवा है। कैनवा में अगर आप चाहो तो खुद की इमेजेस अगर आप बनाना चाहो तो ऑब्वियसली बात है कैनवा को भी आप यूज कर सकते हो। क्योंकि मैं कैनवा को ही यूज करता हूँ, मेरी जो भी इमेजेस वगैरह या जो भी चीज मुझे जनरेट करनी है सभी के लिए मैं कैनवा का ही यूज करता हूँ। यहाँ पे आप देखोगे तो यहाँ पे सभी टाइप के टेम्पलेट्स आपके लिए मिल जाएंगे। तो मान लीजिए यहाँ पे सिंपल सा एक मैंने लिखा बैनर, और बैनर में आप जो भी एक साइज आप ले लेना। मान लीजिए अभी एक सिंपल सा ले लिया करते हैं, तो ये एक बैनर हमने लिया, कस्टमाइज दिस बैनर. तो मान लीजिए ये जो आ गया। अब आपको सिंपल सा इसमें ये जो चीज़ें हैं ठीक है, आपको यहाँ पे एलिमेंट्स में जाना है, आप हेल्थ एंड ब्यूटी से रिलेटेड आप कुछ भी डाल रहे हैं, तो यहाँ पे मान लीजिए मैंने हेल्थ सिंपल सा सर्च किया, फिर यहाँ पे फोटोज़ पे मैंने क्लिक किया और एक अच्छा खासा जो कि रियलिस्टिक टाइप का दिखाई दे, तो मान लीजिए यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये जो इमेज है ये कुछ ज़्यादा अच्छी दिखाई दे रही है। तो इसको मान लीजिए जैसे कि हमारा आर्टिकल है वेट लॉस एट होम, तो आप यही चीज़ यहाँ पे सर्च कर सकते हो वेट लॉस एट होम। तो अब आपको वो चीज़ मिलेगी जो कि वेट लॉस होम के अंदर कोई कर रहा है। तो जैसे कि ये जो है ये कहा जाए तो मतलब रियलिस्टिक नहीं दिखाई दे रही है, बट इट्स ओके। आप चाहो तो इसको भी ले सकते हो या फिर आप यहाँ पे आके और भी कुछ अच्छी खासी इमेजेस वगैरह देख लेना जो कि अच्छी खासी इमेज हो। जैसे ये जो है ये थोड़ी सी ठीक दिखाई दे रही है, घर का बैकग्राउंड भी है और जो भी आपका ये पूरा कंटेंट वगैरह लिखा हुआ था वो सारी चीज़ें आप अपने हिसाब से देख लेना कि किस टाइप से आप उसको बेस्ट बना सकते हो। ठीक है, मान लीजिए कंप्लीट ये थी, इसको यहाँ पे ऐड करके और आपको इसको शेयर करके और डाउनलोड कर लेना है। ठीक है, तो अभी यहाँ पे देख सकते हैं तकरीबन ये दो तीन एम बी की इमेज है। तो सिंपल सा यहाँ पे आके और आपको इमेज ऐड कर देना है। ठीक है, मान लीजिए ये रही इमेज और जहाँ पे भी आपने सेव की है इमेज वो इमेज आपको ऐड कर देनी है और ये आपका इमेज बन गया। इसी टाइप से दो तीन इमेज। अब यहाँ पे जो कि एक हमारी मेन चीज़ है कि आपको यहाँ पे ये लिंक भी डालनी है। लिंक डालने के लिए आपको किस टाइप से डालनी है, तो आप यहाँ पे जैसे कि ये जो था यहाँ पे ईमेल्स वगैरह में इन्होंने कुछ लाइंस वगैरह दी हुई थी, तो आप यहाँ पे इन लाइंस का भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे ये जो है ये सब्जेक्ट लाइन थोड़ी सी अच्छी दिखाई दे रही है, आपको सेम लाइन यहाँ पे ऐड कर देनी है। तो मान लीजिए यहाँ पे आके जहाँ पे भी आपको लगता है कि कन्वर्जन हो सकता है, तो जैसे यहाँ पे और यहाँ पे जो हमारा ये कंटेंट था ये हमने पेस्ट कर दिया। देन हमको जाना है बिटली में, ये जो लिंक थी इस लिंक को हमने कॉपी किया और यहाँ पे आने के बाद इस पे आपको क्लिक करना है। ये जो आइकॉन दिखाई दे रहा है ये आइकॉन दिखाई दे रहा है, इस पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको लिंक ऐड कर देनी है। मान लीजिए ये जो हमारी लिंक थी और आपको एंटर कर देना है। अभी आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे आपकी लिंक आ गई। इसी टाइप से आप ये तकरीबन दो तीन जगह पे दो या तीन मैक्स टू मैक्स आपको लिंक लगानी है। तो मान लीजिए यहाँ पे आके आप देख लेना कि और कहाँ कहाँ पे आप लिंक लगा सकते हो। जैसे ये जो चीज़ है ये पूरा कहा जाए तो इतना मैंने यहाँ से कॉपी कर लिया और यही सेम चीज़ हम यहाँ पे पेस्ट कर दिया करते हैं। तो कहीं भी बहुत ही फ्रिक्वेंट आपके लिए एक तो सबसे पहली बात है कि बड़ा आर्टिकल लिखना है तो एक आपको लास्ट में देनी है, एक बीच में देनी है, एक कहीं ऊपर साइड। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो फर्स्ट जो लिंक है वो तकरीबन फर्स्ट पैराग्राफ के बाद है, फिर आपकी तकरीबन बीच में आनी चाहिए और एक आपकी लास्ट में आनी चाहिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि दो लिंक तकरीबन हमारी यहाँ पे आ गई हैं। तो इसी टाइप से आपको पूरा कंटेंट यहाँ पे पब्लिश कर देना है। एंड देन आपको सिंपल सा यहाँ पे जाना है और यहाँ पे जो आपके प्रीव्यू वगैरह दिखाई देगा, कुछ आपके लिए टॉपिक्स वगैरह ऐड करके और इसको पब्लिश कर देना है। मैं अभी इसको इसलिए पब्लिश नहीं कर रहा हूँ क्योंकि ये मेरे निस का नहीं है। तो यहाँ पे मान लीजिए कोई भी एक आर्टिकल यहाँ पे पब्लिश हो गया है, तो ये जो एक आर्टिकल है इस टाइप से आपने एक कोई आर्टिकल पब्लिश किया है, यहीं पे आपका वीडियो खत्म नहीं हो रहा है, थोड़ा सा ध्यान देना। अब आपको करना क्या है कि आपको इसको बहुत जगह पे शेयर करना है और इसको ही शेयर क्यों करना है, क्योंकि इसमें हमारी एफिलिएट लिंक्स है। मान लीजिए ये जो मैंने आर्टिकल लिखा है तो ऑब्वियसली बात है यहाँ पे भी मैंने कहीं ना कहीं लिंक्स वगैरह दी होंगी, यहाँ पे मेरे ब्लॉग वगैरह की लिंक होंगी। तो जैसे यहाँ पे लिखा एसईओ, तो जो एसईओ वाला था वहाँ पे आप देख सकते हो एसईओ कैटेगरी की मैंने अपने ब्लॉग की एसईओ वाली लिंक यहाँ पे दे के रखी हुई है। तो कहा जाए तो अब आपको इस आर्टिकल को शेयर करना है क्योंकि इसमें आपकी एफिलिएट लिंक्स है और इस पे ही आपके लिए ट्रैफिक लेके आना है। तो यहाँ पे ऑब्वियसली बात है कुछ आपके लिए ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, ट्विटर पे, फेसबुक पे, लिंक्डइन वगैरह पे आप शेयर कर सकते हो। लेकिन यहाँ पे जो मेन चीज करना है कि आपको इस लिंक को कॉपी कर लेना है, ठीक है। यहाँ पे क्लिक करोगे आपकी लिंक कॉपी हो जाएगी और आप अपने ब्लॉग को देख भी सकते हो। मान लीजिए मैंने यहाँ पे क्लिक किया, ऑब्वियसली बात है यही ब्लॉग था, तो ये आपको लिंक मिल गई। अब आपको जाना है बुक मार्किंग साइट्स पे। तो यहाँ पे मान लीजिए जैसे कि बुक मार्किंग साइट्स की लिस्ट आप पूरी चाहो तो गूगल से ही निकाल लेना, ये कोई बड़ा काम नहीं है। तो यहाँ पे जो मतलब मेरी जो फेवरेट है वो मैं आपके लिए बता दिया करता हूँ। जैसे मान लीजिए डिग हो गया, मिक्स हो गया। मिक्स ने तो अभी कहा जाए तो यहाँ पे नहीं है, उसने सिर्फ ऐप पे कर दिया है। इसके अलावा पिंटरेस्ट है, और भी आप यहाँ पे देख सकते हो, ये तकरीबन कहा जाए तो टॉप टेन है। इसके बाद आप यहाँ पे 75 प्लस यहाँ पे बुक मार्किंग साइट्स है। तो यहाँ पे ये पूरी लिस्ट आप चेक कर लेना। यहाँ पे आपको ऐसी ऐसी साइटें मिलेंगी, जैसे कि कुछ तो मैंने आपके लिए बता दिया, एक जैसे कि एक साइट है डिग, डिग हो गया। तो ये जो डिग है ये भी एक बुक मार्किंग साइट है। इसके बाद आप कोयरा का यूज़ कर सकते हैं, मिक्स का यूज़ कर सकते हैं, टम्बलर का यूज़ कर सकते हैं। इसी टाइप की डिफरेंट साइट्स होती हैं। सिंपल सा आपको सबमिट लिंक पे आप क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे एक अकाउंट बना लेना। ऑब्वियसली बात है मेरा यहाँ पे अकाउंट ऑलरेडी बना होगा। तो यहाँ पे जैसे कि आप देखोगे तो यहाँ पे ऑलरेडी ऑलरेडी है कि मैंने यहाँ पे कुछ मार्केटिंग टेक्नोलॉजी वगैरह करके स्पेस वगैरह बना के रखे हैं। सिंपल सा सबमिट लिंक पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको अपनी लिंक सबमिट कर देना है। तो जैसे यहाँ पे आप देखोगे तो ये आपके कंटेंट को फैच कर लेगा। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो द रियलिटी ऑफ एसईओ करके आ गया और इसके बाद ये लिंक दिखाई दे रही है। आपको इसमें और कुछ ऐड करना है, जैसे स्टोरी ओवरव्यू हो गया, three important detail, social link वगैरह कुछ है तो आप इस टाइप से लिख सकते हो। अदरवाइज आपको सिंपल सा सबमिट कर देना है। अब यहाँ क्या होगा कि यहाँ पे जो भी लिंक्स आप सबमिट करोगे वो लिंक्स को ये क्या करेगा कि जब जब कोई बंदा यहाँ पे क्लिक करेगा तो वो डायरेक्ट आपके इसी पेज पे आएगा। मतलब वो यहाँ पे कई बार यहाँ पे ओपन भी हो जाती है और वो कई बार ऐसा होता है कि वो यहाँ पे ओपन ना होके डायरेक्ट आपके यहाँ पे ओपन होती है। तो ये चीज आपको ध्यान रखना है कि आपको सोशल बुकमार्किंग साइट्स का यूज करना है। इन पे ऑलरेडी लाखों ट्रैफिक होता है। जैसे मान लीजिए ये जो है डिग का आप देख सकते हैं 9.5 मिलियन है। इसके अलावा और भी जैसे साइट्स को अगर आप देखा जाए तो मान लीजिए एक टम्बलर है, पिंटरेस्ट है, टम्बलर का भी आप यूज कर सकते हैं। टम्बलर पे ऑब्वियसली बात है मेरा भी अकाउंट बना होगा। तो एक एक टम्बलर भी कहा जाए तो एक सोशल बुकमार्किंग साइट सी है, तो आप इसका भी यूज कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे ऑलरेडी मेरा अकाउंट बना हुआ है। अब सिंपल सा आके आपको यहाँ पे भी सेम लिंक शेयर कर देना है, जो आपको लिंक का ऑप्शन दिखाई दे रहा है इस पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे लिंक को टाइप करना है। और जैसे ही आप टाइप करेंगे ये आप देख सकते हो ये पूरा कंटेंट इसने फैच कर लिया। आपको इसमें हैशटैग्स वगैरह डालने हैं, डालिए। जैसे यहाँ पे सिंपल सा एसईओ करके एक हैशटैग मैंने डाल दिया, एसईओ या सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन, जो जो भी आपके हिसाब से।
हो सकते वो आप हैशटैग वगैरह डालो एंड then simple सा पोस्ट कर दो। तो इसी टाइप से आपको बहुत सारी वेबसाइट्स पे करना है। यहाँ पे मैंने दो साइट्स आपके लिए बता दी, आप यहाँ पे देख सकते हो 75 साइट्स करीब ये और दिखा रहा है। आपको सेम काम इन पे ही करना है और जैसे ही आप ये करोगे ना, रियली बोल रहा हूँ कि आप सोच भी नहीं सकते उतना शानदार ट्रैफिक आप लेके आ सकते हो। जो मैंने यहाँ पे आपके लिए अर्निंग वगैरह शो की है, इससे कहीं ज़्यादा अर्निंग आप लेके आ सकते हो। तो आई होप ये वाला प्रोसेस आपके लिए पूरा कंप्लीट समझ में आया होगा। और जैसा कि मैंने आपके लिए बोला था कि अगर आपको इसमें कोई भी चीज़ें, मान लीजिए कुछ चीज़ें मैंने आपके लिए बोला है कि जो मैंने बताई हुई हैं, तो वो अगर आपके लिए सारी चीज़ें डिटेल में सीखना है तो फिर आप ये कोर्स को भी ज्वाइन कर सकते हैं। ये कोर्स की लिंक मैंने नीचे दे के रखी है। यहाँ पे लोगों को बहुत अच्छे रिजल्ट मिल रहे हैं। अगर आप रिव्यूज़ वगैरह भी चेक करना चाहें, यहाँ पे रिव्यूज़ की लिंक यहाँ पे दी हुई है, वीडियो के नीचे ही है, तो आप आके चेक कर लेना। रिव्यूज़ भी अच्छे खासे मिल रहे हैं। तो आप इस चीज़ सोच के रखिए कि अगर आप सारी चीज़ें सीखना चाहते हैं, अच्छी तरीके से अर्निंग करना चाहते हैं, तो ये जो भी मैं अर्निंग करता हूँ वो सारी चीज़ें मैंने इसमें बता के रखी हैं कि कौन-कौन सी स्ट्रेटजीज का आप यूज़ कर सकते हो। क्योंकि एक वीडियो में मैं सिर्फ एक ही चीज़ आपके लिए बता सकता हूँ, लेकिन इस कोर्स में मैंने सारी चीज़ें ऑलरेडी यहाँ पे डाल के रखी हैं। आपको ज्वाइन करना है और आपको सिंपल सा अर्निंग स्टार्ट करना है। तो ये कोर्स भी आपके लिए अवेलेबल है। अगर आप रियल अर्निंग करना चाहते हैं तो इसको एक बार जरूर चेक करना। तो आई होप आज का वीडियो आपके लिए पसंद आया होगा। अगर आपका अभी भी इससे रिलेटेड कोई डाउट है और कौन-कौन सी नई ट्यूटोरियल्स आप देखना चाहते हैं तो नीचे कमेंट जरूर करना। तो बस दोस्तों आज के लिए इतना ही। मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नई मनी मेकिंग टिप्स और ट्रिक्स के साथ। थैंक यू दोस्तों।